यंगे तोत्री बिदायक बाड मेर, अरुन तोत्री जी बिदायक पजमद्रा, छोटु सिंग जी भाटी बिदायक जैसल मेर, एवा हमारे जिलाद्यक्ष जैसल मेर और बाड मेर, बालोत्रा, हमारे मदन जी राठ और हमारे राज़्चवा के सांसर, संकर सिंग जी राजपरो मेरे पूजयोग बुज़रगो नौजवान दोस्तो और इतनी बड़ी संक्या मैं हाई माता बेहनो आप सभी को में नमन करता हूं आपका बंदन करता हूँ आप सभी को प्रणाम करता हूँ मैं तुरह मैं बताने चाहता हूँ कि हमारे देश की यसोची प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी जी ने इस राजिस्तान की धराः पर पूरे प्रदेश की जनता की ओर से बहुत बहुत स्वागत और अबनन्दन करता हूँ और मैं आप चेकेना चाहता हूँ हमारे देश की यसोची प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी जी ने के नेतरत में देश के भोया में विकास हो रहा है बिग्यान हो या स्वास्तो या पिर आदार बूट धांचा हो बिकास हर चेत्र में भारत ने अतुलनी बिकास इन दस सालों में किया है स्वास्त के चेत्र में अगर हम बात करें हमारे देश की यसोची प्रदान मंत्री जी ने देश में हस्पताल सेवाओं स्वाओं को बिकास का एतिया से कारी किया है पिछले दस सालों में पंदरे नए एम्स खोले गए जबकि 2014 से पहले सिर्फ साथ एम्स देश के अंदर थे पिछले दस सालों में देश में तीन सो गुनीस नए सरकारी मेडिकल खोले गए ये पूरे देश के अंदर रिकार है कि 10 साल के अंदर 319 मेडिकल कॉलेज खोले गए पिछले नौबर्सों में राजिस्तान में भारत सरकार की और से 23 मेडिकल कॉलेज खोले गए है 23 मेडिकल पूरे राजिस्तान के अंदर वो 2014 से 2023 तक M.E.A.S. सीटों की संक्या 51,000 से बढ़ाकर 70,000 डाक्टरों की संक्या बढ़ाकर मानी हमारे प्रदान मंत्री जी ने किया है देश वर में 10,000 से जादा प्रदान मंत्री जन ओज़ी केंदरों को आमजन की सस्ती दवाओं के लिए मानी प्रदान मंत्री जी ने खोला है क्योंकि ये सीमावर्टी छेत्र है मैं रक्षा के छेत्र में हमारा आत्म निर्वर होता हुआ भारत मानी प्रदान मंत्री जी के नेत्रत में रक्षा के छेतर में तेजी से हाथ मनुर हो रहा है और यह नहीं रक्षा के छेतर में हो रहे विकास मैं आपको बताना चाहता हूँ भारत ने स्वेदेसी रूप से विक्सित हलके लड़ा को हेलिकॉप्टर परचन्द को भारती बाई से नामे सामिल किया गया है मिसाइल इन सबका इत्वादन भारत के अंदर होता है इस से 2014 से पहले भारत के अंदर एक भी निर्मार इस तरह का नहीं होता था मैं निश्यत रूप से देश के एसोची प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी जी के नेतरत में इतना बड़ा काम रक्षा के छेतर में हुआ है हमारे प्रदानमंत्री जी के भैसलों से बैस्टुक मामारी के बावजूत हम सब से तेजी से बढ़ती हुई अर्थ व्यवस्ता 2024 में 2.6% की अनमानित विकारतर के साथ भारत दुनिया की सब से तेजी से बढ़ती प्रमुक अर्थ व्यवस्ताओं में से एक है यूपी आई से बिस्ट के 40 प्रिजिटल लेंदेन अब भारत में हो रहा है बित्बर्ज 2023 में भारत का कुल्निर्याद 776 अरब डॉलर के सर्वकालिक उत्विस्तर पत पर पहुंच चुका है प्रदान मंत्री मुत्रा योजना में 25 पॉन 5 ला करोड के 43 करोड से अधिक रिण सुकृत हो चके हैं दुनिया बर में हर दसमें से एक यूनिकार्म भारत में है आदार भूट धाचे की अगर हम बात करें तो यह सची प्रदान मंत्री जी के नेतरत में आदार भूट धाचा तेजी से बिक से दो रहा है देश की आगरी छोर से तक सड़क रेलियम बिजली पहुँच रही है और आपने भी देखा है मैं तो मैं आप से कहना चाहता हूँ जब भारत माला की जो हमारी योजना जब उस पर चलते हैं आपको कैसा महसूस होता है जिस तरह से भारत माला यह उस पर प्लेन भी उतरता है यह बाड में साचोर और जैसल मेर और भी कानेर होते हुए आपने जिस तरह से देखा है मैं आप से निवेजन करना चाहता हूँ रेलवे के छेतर में जितना बड़ा विकास हुआ है यही नहीं मित्रो मैं आपको एक और में मताना चाहता हूँ कि देश के एससी प्रदान मंद्री नरेंद्र मोधीजी ने हमारे जिस तरह से मानि प्रदान मंद्री हर पर की समझ चांग को निदान को तक पर रहते हुए इसलिए देश के सिल्पकार कारीकार OBC जातियों को सम्मल प्रदान करने के लिए पहली बार PM 20 करमा योजना बनाई गई है इस योजना के माद्यम से राजिस्तान की भी OBC जातियों के कारीकार और सिल्पकारों को कौसल विकास प्रिसिक्षन और बित्ती अलोन की सुजया पराफ्थ होगी इसमें हमारी वो जातियां जो अपने खुल के सिल्पकार के माद्यम से काम करती थी चैसे हमारे सुतार भाई हो सुनार भाई हो लोहार भाई हो कुमार भाई हो नाई, दोवी, माली, सीपा, दर्जी इन सभी के लिए ऐसी हने जातियों के कारीगरों को कुछ सल उन्यन के लिए ये योजना बनाई गई है प्रिसिक्टन प्राप्त करने के पच्चाथ पंद्रहजार रुपे उन्नत किस्म के ओजार खरीदनी के लिए इसमें दिलवाई जाते हैं और यहीं नहीं, अपना ब्यापार बढ़ाने के लिए पहले एक लाग और उसके पच्चाथ दो लाग यानि कि कुल तीन लाग रुपे बित्तिये लोन अल्पिप्याज पर कारीगर प्राप्त करके लाब ले सकते हैं यहीं नहीं मित्रो हमारा जिस तरह से मैं आपको कहना चाहता हूँ हमारा जिस तरह से राजिस्तान के अंदर हमारे लगू उत्योग हैं उन लगू उत्योगों को बढ़ाने का काम देश के एसो सिप्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है मैं आप से इतना ही कहना चाहता हूँ हमारी सरकार को आए हुए लगबग चार मीने हुए हैं हमको 90 दिन का काम मिलाता क्योंकि आचर सेंचा लग गई थी मैं आपको कहना चाहता हूँ चाहे वो हमारी कोई भी योजना हो हमने उन योजनाओं को जो हमारे संकल पत्र में लिया था हमने 40 से 45 परसेंट तक 90 दिन में हमारी उन योजनाओं को पूरा करने का काम किया है मैं निश्यत रूप से मानिये हमारे एसोची प्रदान मंतरी नरेंद्र मोधी जी को मैं धन्दमा देना चाहता हूँ कि उन्होंने राजिस्थान की बहुत समस्या जो राजिस्थान में सबसे ज़्यादा है पानी की समस्या उस पानी की समस्या को पूरे राजिस्थान के अंदर अगर सरल करने का काम किया है हमारा या मद्ध प्रदेस हो या हमारा हर्याना हो या हमारे यहां की योजनाए हो उन सभी योजनाओं को बढ़ाने का काम देश के यसोची प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ने किया है मैं आपके माद्यम से मानिये प्रदान मंतरी जी को सुबकामना देना चाहता हूँ धन्वाद देना चाहता हूँ कि राजिस्थान की इस पियासी धर्दी को पूरे उत्तर से ले के पश्चिम से ले के पूरव से ले करके दक्षिन तक पूरा काम पानी की योजनाओं को बनाने के लिए किया है मैं आप की तरव से राजिस्थान की सरकार की तरव से राजिस्थान के जंजन की तरव से मैं आपको बहुत बहुत धन्दबाद और सादू बाद देना चाहता हूँ और मैं अंत में इतना ही कहना चाहता हूं मत्रों कि हमारा जो विकास है हमारी जो मोदी जी की गारंटी है और गारंटी ये नहीं पूरा होने की गारंटी जबी तो कहते हैं सपने नहीं सपने नहीं हकीकत बुनते हैं और तभी तो लोग मोदी जी को चुनते हैं आप सभी को ब आदरिने सीम साब का हार्दिक धन्यवाद मुझे पूरा विश्वास है कि बाड़ बेर की इस पाविन धरा पे उठी ये गोच प्रतेक कार्य करताओं में उच्छा भरने का कार्य करेगी एक बार आप दोनों हाथ को उठा कर मेरे साथ बोले अपकी बार अपकी बार अपकी बार अब मैं बुलाना चाहूंगी जिनके सुनने के लिए हम सब बहुत उत्साइब हैं दुनिया के सबसे बड़े नेता लाखों करोडों युवाओं के आदाश विश्व के सबसे लोग प्रिया नेता जिसकी गारेंटी पर भी गारेंटी है जालबादी शूर्मा पूरे देश के सूर्मा हमारे प्रधान मंत्री जी आदर इडिया नरेंर मोधी साब भारत माता की भारत माता की भारत माता की राम राम साथ शक्ति और भक्तिरी परिचायत चैत्रिय नवरात्रा रे चोथे दिन मातास कुण्बसकुस्मांडा रे स्वरूपने मारो कोटी कोटी प्रणाम बाढ़ानाई और जैसाइने रे वासियोंने मारी गणे मांजू राम राम मैं सबसे पहले तो बेन ममताजी को बदाई देता हूँ इतना शांदार संचालन कर रही आप मैं बहुत अभिनंदन करता हूँ आपका आज नवरात्री के पावन अवसर पर मुझे सिद्वों और शुरिविरों की धर्ती एक बार फिर आप सब के दर्शन करने का सवभाग्य मिला है ये वो धर्ती है जिसके बीरों की कहानिया आज भी सीमा पार खौफ परदा करती है जिस रेगिस्तान की गर्मी में अच्छे अच्छों की हिम्मत दम तोड़ देती है वहां आपके होसले के सामने गर्मी भी कुछ नहीं कर पाती है ये जन सहलाब ये जन समर्थन बताता है बाड मेर की जनता बीजेपी को भरपूर आशिरवाद देने का संकल्प ले चुकी है इस चुनाव में आपका एक एक वोट विख्सित भारत की नीव मजबूत करेगा ये चुनाव बलका नहीं देश का चुनाव है इसलिए आज पुरा देश कह रहा है चार जून चार जून चार सो पार चार जून चार जून और मालानी की यही पुकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाईयों और भहनों बाड मेर हमारी पार्टी के वरिष्ट स्वर्गिये जस्वन सीजी का खेत्र है यहां के लोगों ने हमेशा मुझे बोला है मोदी जी आप देश के दुश्मनों को सबग सिखाओ बाड मेर जिताने की जिम्मेदारी हमारी आप इस बार भी पहले से ज़्यादा मोटों से बीजेपी को जिताएंगे यह मेरा पक्का विश्वास है साथियों कॉंग्रेस पार्टी ने पांच छे दसक से ज़्यादा देश पर हुकुमत की लेकिन देश की कोई एक बड़ी समस्य ऐसी नहीं जिसका संपुर्ण समाधांग कॉंग्रेस ने दिया हो राजस्थान के लोगों से बहतर इस बात को कौन जानेगा जिस राजस्थान के लोगों ने देश को अपने लहू से सीचा उस राजस्थान को कॉंग्रेस पार्टी ने पानी के लिए प्यासा रखा मेरी माताएं बहने तप्ती गर्मी बहन रेतिले धोनों पर सीर पर घड़े रखकर कोस कोस चलकर पानी लेने जाती थी हमारी बहने यहां कहती थी गी ढुले तो मारो कुछ न जासी पानी ढुले मारो सब कुछ जासी याने पानी गी से भी जादा मुल्यवान था लेकिन सत्तर साल तक किसी ने इन माताओ बहनों की नहीं सुनी जब आपने आपके बेटे मोदी को सेवा करने का मोका दिया मैंने जल जीवन मिशन शुरू करके इस त्रासदी को खत्म करने का बिड़ा उठाया जल जीवन मिशन से हमने राजस्तान के पच्चास लाख गरों तक पानी पहुँचाया है लेकिन जीतने दिन राजस्तान में कॉंग्रेस सरकार रही उसने जल जीवन मिशन में भी जम कर ब्रस्टाचार किया कॉंग्रेस ने राजस्तान तक पानी लाने के लिए ERCP परियोजना भी पूरी नहीं होने जी वहीं हमारे बजनलाग सर्माजी की सरकार ने सो दिन के भीतर ही ERCP परियोजना को पास करवाया है हरियाना से पानी का समझोता भी हो गया है और हम लोग तो चाहे राजस्तान हो या चाहे गुजरात हो हम लोग तो लाखा बंजहरा को अपना आदर्श मानने वाले लोग है हमारा संकल्प है कि हम राजस्तान के हर गर तक पानी पहुचाए साथियों कॉंग्रेस की सोच ही विकास विरोधी है ये लोग देश के सीमावर्ती गावों को देश के आखरी गाव कहते हैं ये लोग सीमावर्ती जीलों को वहाँ गावों को जान बुझकर विकास से वंचित रखते थे और आप हैरान हो जाएंगे क्यों रखते थे क्या तरक देते थे अफिशली बताते थे वो कहते थे कि सीमा के पास विकास होगा तो दुश्मन देश के भीतर आकर कबजा करने की संभावना बढ़ जाएगी ये शर्म की बात है कि नहीं भाई क्या हम इतने भुजदिल हैं कि हम बढ़िया राते बनाए तो दुश्मन उच्पर चड़ जाएगा क्या बात करते हो शर्मानी चाहिए आपको आप मुझे बताईए कि इस दुश्मन के कलेजे में इतनी हिम्मत है कि वो बाण मेरी की सीमा में गुज़कर कबजा करने की सोचे है है हिम्मत की सीमा भाई यो बैनों हम सीमा वरती इलाकों को सीमा वरती गावों को आखरी गाव नहीं देश का प्रथम गाव मानते है हमारे लिए देश की सीमा यहां पूरू नहीं होती है हमारे यहां यहां से देश शुरू होता है आज अगर देश में चार करोड गरीबों को पी-एम आवास मिले हैं तो मेरे बाड़मेर को भी पौने दो लाक गरीबों को पक्के आवास का लाव मिला है भाजपा सरकार देश की आखरी सीमा तक सडकें और हाइवेज बना रही है हमने बाड़मेर में मेडिकल कॉलेज भी खोला है आज सीमा वर्ती बाड़मेर में बहत्तर हजार करोड रुपिय लागत की रिफाइनरी शुरू होने जा रही है और मेरे बाड़मेर के भाई बेन सुनिये अगर यहां कॉंग्रेस की सरकार न होती तो मेरे दूसरे टम में ही मैं आकर उद्गाटन कर जाता लेकिन कॉंग्रेस ने ऐसे ऐसे रुकावटे डाली लेकिन मैं आपको गारंटी देता हूँ मेरे तीसरे टम में मैं रिफाइनरी का उद्गाटन करने जुरूर आऊंगा और जिस दिन रिफाइनरी के उद्गाटन के लिए आऊंगा उद्दिन इस चुनाव विजय के लिए दन्यवाद भी करने आऊंगा आने वाले समय में इस इलाके में रोजगार के आऊसर पैदा होंगे युवाओं के लिए नए रास्ते बनेंगे मेरे बाडमेर के भाई भेन जो पुराने लोग है वो जब मेरी ये बात सुनते हैं तो उनको लगेगा यह संभव है यह होगा क्या स्वाबाविक है कि ऐसी मुसीबतों में उन्होंने जिनकी गुजारी है यहां से पलायन होना बहुत स्वाबाविक था माबाप भी बच्चों को कहते थे भाई कहीं और चले जाओ यहां रहके क्या करोगे वो दिनते हैं ऐसा ही हाल कचका था मैं गुजरात का अनुभव बताता हूं आपको कचका भी हाल ऐसा ही था लेकिन दोजार एक के भुकम के बाद गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का मोका दिया आज पूरे हिंदुस्तान का सबसे तेज विकास करने वाले जिल्ले हैं उसमें आज कच्च जिल्ला पहुंच गया है मुंबई में जमीन की जो कीमत होती है वो कच्छ की जमिन की कीमत हो गई है अगर कच्छ बदल सकता है तो बाड़बेर बदल सकता है या ने बदल सकता है बदल सकता है या ने बदल सकता है मैं ये करके आया हूँ अब इसलिए मैं गारंटी देता हूँ ये भी मैं करके रहूंगा यहां के एरपोर्ट में भी पिछली सरकार ने जम कर रोडे अटकाए थे अगर कॉंग्रेस ने बे बजब ब्रेक न लगाया होता तो यहां का एरपोर्ट दो साल पहले ही चालू हो जाता साथियों कॉंग्रेस ने जिन लोगों को दसकों तक नहीं पूछा मोदी उनको पूजता है हमारे आधिवासी समाज के बच्चे आगे बड़े इसके लिए हम एक लब्य मोडल आवासी स्कूल खोल रहे हैं आधिवासी समाज को सीकल सेल एनीमिया से मुक्ति दिलाने के लिए हम अभियान चला रहे हैं भाजपाने आधिवासी समाज को सम्मान दिलाने के लिए देश को पहली महिला आधिवासी राश्पति दिये हैं हमारे गाव ढानियों के महिलाएं मेगवाल समाज, लंगा, मंगनियार समाजने के लोग पीजियों से हस्तकला का काम करते आए हैं भाजपाने पहली बार उन्हें आगे बढ़ाने के लिए पी-एम विश्व कर्मा योजना श्रुदो की है अपनी महनत से रेत में भी फसल उगाने वाले यहां के किसानों को भी कभी किसी ने नहीं सराहा आज हम किसानों के सीधे उनके खातों में पी-एम किसान सम्माननी भी बेज रहे हैं किसानों की आए भड़े इसके लिए हम मोटे अनाजों को श्री अन्न को पूरी दुनिया में प्रमोट कर रहे हैं यह हमारा बाजरा कोई पूछता नहीं था सिर्व हम गाउं के लोग खाते थे आपको जान करके खुजी होगी अभी में जब अमेरिका गया तो अमेरिका ने रास्पति ने अपने भोगर में बाइट हाउस में बड़ा बोज रखा था लेकिन मज़ा देखिए उस बोज में जितनी चीज़े खाने के लिए बनाई थी वो हमारे मोटे अनाज में से बनाई थी हमारे बाजरे हमारा जवार उस में से बनाई थी दुनिया में जो मेरा छोटा किसान पानी के अभाओं में खेटी करता है मोटा अनाज पादा करता है मैंने दुनिया को समझाया है ये मामुली अनाज नहीं है ये सुपर फूर है सुपर फूर आपकी सहथ के लिए उत्तम फूर है और मैं दुनिया में आपके किसानों के जवारा बनाई ये बाजरा जवार दुनिया में बेच रहा हूँ दोस्तों मुंका समर्सन मुल्ले भी आज इतना है उतना कभी नहीं था मोधी आपके सुख़ुख में आपके साथ है क्योंकि आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है साथियों SC, ST, OBC भाई और मैंनों के साथ दसकों तक भेजबाव करने वाली कॉंग्रेस आजकल एक पूरानी रेकॉर्ड बजा रही है जब भी चुनावाता है समिदान के नाम पर जूठ बोलना ये इंडिय अलाइज के सब साथियों की फैशन बन गई है वो कॉंग्रेस जिसने बाबा साथ के जीते जी उन्हें चुनाव हरवाया जिसने बाबा साथ को भारस रत्न नहीं मिलने दिया जो वो कॉंग्रेस जिसने देश में आपात काल लगाकर समिदान को खत्म करने की कोशिश की आज वो मोदी को गाली देने के लिए सम्विधान के नाम पर जूटकी आड़ ले रही है ये मोदी है जिसने देश में पहली बार सम्विधान दिवस मनाना शुरू किया ये कॉंग्रेस वालों ने सम्विधान दिवस मनाने का विरोध किया था पार्लोमन में फासन है उनका ये बाबा साब का ये अप्मान है कि नहीं है सम्विधान का अप्मान है कि नहीं है इतना ही नहीं ये मोदी है जिसने बाबा साब से जुड़े पंचतिर्थों का विकास किया इसलिए बाबा साब और सम्विधान का अप्मान करने वाले कॉंग्रेस और इंडिय एलाइंस के जूठों से उनकी गबाजी से साफ़धान रहने की जरुवत है और कॉंग्रेस वाले सुनने ये 460 बात देश की जनता ने इसलिए की है कि आपने 10 साल पार्लामेंट में मुझे अच्छे काम करने के लिए रोकने की लगातार कोशिश किया है और इसलिए देश आपको कॉंग्रेस को सजा देना चाहता है और साफ कर देने का मन मना लिया है और जहां तक सम्विदान का सवाव है आप मान के चलिए और मोदी के सब्दे लिख के रखिए बाबा साब आम बेर कर खूद आ जाए तो भी सम्विदान खतम नहीं कर सकते है यह हमारा सम्विदान सरकार के लिए गीता है रामार्ण है मा बारत है बाइबल है कुरान है यह सब कोट हमारी लिए हमारा सम्विदान है साथियों भारत के खिलाप यह इंडिय अलाइंस वाले कितनी नफ्रत से भरे हुए है यह इनके मैनिफेस्टों में भी नजर आता है कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में तो बटवारे की गुनगार मुस्लिम लिख की च्छाप नजर आती है अब इंडिय अलाइंस में सामिल एक और दल ने देश के खिलाप बहुत खतरनाक एलान किया है उन्होंने अपने मैनिफेस्टों में लिखा है जिस पोक्रण की धर्ती ने रहना है कि हम भारत के परमानू हथियार नश्ट कर देंगे दरिया में डुबो देंगे बारत जैसा देश जिसके दोनों तरब पडोसियों के पास परमानू हथियार हो क्या उस देश में परमानू हथियार समाप्त करना इसकी सोच यह समाप्त करना चाहता है इंडी ऐलायंस कि आप परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मुझे सब-क जवाब चाहिए कि आप परमानू हथियार समाप्त होने चाहिए मैं जड़ा कॉंगरेश को पूछना चाहता है आपके ये साथी कि ये नच GDLS के साथी कि किसके हिसारे पर काम कर रहे हैं यह कैसा गडबंदन है जो भारत को शक्तिहीन करना चाहता है आज फिर किसके दबाव में आपका यह गडबंदन हमारे परमाणू ताकत को समाप्त करना चाहता है एक तरम मोदी भारत को शक्तिशाली राष्ट बनाने में जुटा आए वहीं इंडी गडबंदन वाले भारत को कमजोर देश बनाने का एलान कर रहे हैं माता तनोट राय की धर्थी के लोग क्या इसे स्विकार करेंगे कमजोर देश आपको मंजूर है शक्ति हीन देश आपको मंजूर है क्या ऐसा आख सोचने वालों को सजा देंगे इस चुनाव में सजा देंगे कमल पर बोर्ट दबा करके उनको सजा देंगे और इसलिए पूरे देश के लोगों को इंडी गड़मंदन से सतरक नहने की जरुवत है साथियों जिस भारत मा के लिए हम अपने जीवन की परवा नहीं करते ये कॉंग्रेस पार्टी उसे सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा मानती है और इसलिए कॉंग्रेस के राष्टी अद्यक्षर राजस्थान की वीर भूमे में आकर कहते है कि मोदी ने कश्मीर से 370 हटाया तो राजस्थान के उसका क्या लेना देना क्या वास्ता यहां आकर के बोलके गए हैं ये राजस्थान की राष्ट भक्ती पर ऐसा सवाल करने की हिम्मत करते हैं जिस राजस्थान के वीरों ने सीमा पर कश्मीर के लिए सीने पर गोलियां खाई उससे पुछते हो कि कश्मीर से क्या वास्ता इस माड़मेर के सपूत भी खारा मुन्ड ने करगिल युद में अपना बलिदान दे दिया था और कॉंगरिस कहती है कि कश्मीर का राजस्थान से क्या वास्ता जिस राजस्थान में कश्मीर में जन में बाबोसा राम देव जी की गरगर पूजा होती हो उससे पूछते हो कि कश्मीर से क्या रिस्ता जब कश्मीरी हिंदूओं को उनके घर से ख़देडा गया था तब कितने ही परिवारों को राजस्थान ने बसाया था गले लगाया था और ये पूछते हैं कि राजस्थान का कश्मीर से क्या वास्ता अरे उनको पता नहीं होगा करगील के लोग इरान गए थे और इरान में कोविड की भेंकर महामारी में फस गए थे उनको वापस लाना था कोविड के साथ लाना था बड़ा संकड का काम था उनको हिंदुस्तान ला करके कहां रखे देश को जान करके घर्व होगा ये मेरे राजस्थान की वीर भूवी है जेसल मेर में इरान से लाए गए कोविड के वो सारे लोग जो करगील के रहने वाले थे वहाँ वो माइनस टेंपरेटर में रहते हैं यहां 35-40 डिगरी टेंपरेचर में महिना बर रहे जब ठीक होए तब राजस्थान ले उनको घर वापिस बेजाता ये है मेरा राजस्थान कॉंग्रेस भारत को बाशा प्रांत जात पांत में तोड़ना चाहती है इसलिए आपको इस तुनाव में कॉंग्रेस को फिर एक बार सबक सिखाना है साथियों कॉंग्रेस हर उस काम का विरोध करती है जो देश हित में होता है कॉंग्रेस हर उस ताकत के साथ खड़ी हो जाती है जो देश विरोध होती है आप देखिए हम लोग देश में राजस्थान में शक्ति की उपासना करते हैं माता की उपासना करते हैं लेकिन कॉंग्रेस के सहजादे कहते हैं तो वो हिंदू धर्म की शक्ति का बिनास कर देंगे अरे मेरी माता और बहनों की ताकत तुम नहीं जानते हो किसी मर्द को आगे नहीं पढ़नाने पड़ेगा ये शक्ति को नश्ठ करने वालों को ये मेरी माता बहने ही निपट लेगी देश में राम मंदिर निर्मान का पुनित पावन काम होता है कॉंग्रेस उसका भी बहिश्कार करती है और कॉंग्रेस करती क्या है कॉंग्रेस राम नौमी की सोबा यात्रा पर राजस्तान में पत्थर बाजी करने वाले दंगाईयों को समरक्षन देती है देश में घुस पेठी आते हैं तो कॉंग्रेस उनका स्वागत करती है लेकिन बारत विभाजन का विरोध करने वाले हमारे दली और सिख भाई बहनों को नागरिक्ता देने वाले CAA का ये विरोध करते हैं मैं आप से पूछता हूँ क्या कॉंग्रेस एक भी सीट राजस्तान से जीतने की हकदार है क्या एक भी सीट पतिनी चाहिए क्या उनकी इस बारतों उनकी सीटों की जमानत जानी चाहिए भाईयो जाएगे साफ कर दीजे उनको ये सुद्रेंगे नहीं साथियों 26 अप्रिल को राजस्तान और देश के भविश के लिए एक बहुत बड़ा दीन है और मैं रिफाइंडी कुछ गाणन के लिए जब आऊंगा तब आपको मैं याद कराऊंगा कि इसका महत्व क्या है भारतिये जनता पार्टी ने बाड़बेर से कमल की जिम्मेदारी भाई कैलाज चौदरी जी को दी है इसलिए आपको मोदी की गारंटी पर बरोसा करते हुए कमल पर बटन दबाने के लिए प्रार्थना करने आया हूँ आपके आशिर्वार लेने आया हूँ मेरी माताए बेहनों के आशिर्वार मेरे नवजवानों के आशिर्वार मेरे बुजुर्गों के आशिर्वार धानी धानी मेरे किसान भाई बेहनों के आशिर्वार यही मेरी उर्जा है यही मेरी ताकात है चाहे जितनी गर्मी हो 26 अप्रिल को सुबे सुबे ही कमल का फूल खिलना चाहिए खिलेगा और इसलिए मेरा अनुर्वद है पहले मतदान फीर जलपान पहले मतदान फीर पहले मतदान फीर अच्छा मेरा एक और काम करोगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करोगे सब के सब करोगे माता है बेने भी करेगी देखिए पहले तो मैं राजस्तान में बहुत गुमा हूँ सब दूर जाता था संगठन का काम करता था इन सब के साथ कंदे से कंदा मिला करके काम किया है लेकिन अब आपने इतना काम दिया है कि मैं सब जगा पे जा नहीं सकता हूँ तो मेरा एक काम करोगे गर गर जाकर बताईएगा कि अपने मोदी बाड मेर आये थे और मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर माता बहन को मेरा प्रणाम पहुचा होगे हर बुजुर को मेरा प्रणाम पहुचाओगे जब इन सब को मेरा प्रणाम पहुचेगा न तो मन से मुझे आशिरवाद देंगे और वो आशिरवाद मुझे ऐसी ताकत देगा कि विक्सित भारत का सपना पुरा करने के लिए मैं अपनी पूरी उर्जागा दो मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल